हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स उत्तराधिकार प्रमाण पत्र आवेदन कैसे होगा, सेक्शन 372 के बारे में हम आपको बताएँगे साथियों। देखिए साथियों, इसमें क्या है, इसमें आपको बेसिक चीज़ें पता लग जाएँगी कि भाई हम आवेदन करने जा रहे हैं तो हमें कौन-कौन सी जानकारी रहे, तो जब एडवोकेट के पास आप जाएँ तो वहाँ पे दिक्कत वगैरह ना हो। और एक चीज़ और, अगर आपकी कृषि वगैरह की प्रॉपर्टी है तो उत्तराधिकार प्रमाण पत्र बनाने की आवश्यक मुझे लगता है आवश्यकता आपको नहीं है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको थोड़ा एक्सप्लेन कर दूँ साथियों। इससे पहले, सबसे पहले मैं आप एक से आपसे एक चीज़ और कहूँगा, यदि आपका प्रॉपर्टी से संबंधित, सिविल मैटर से संबंधित कोई भी आपका प्रश्न है, आप बेहतर लीगल एडवाइस लेना चाहते हैं तो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या आप कोई डॉक्यूमेंट चेक करवाना चाहते हैं, ठीक है, कॉन्टैक्ट नंबर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे साथियों आप देखेंगे प्रमाण पत्र के लिए आवेदन 372 भारतीय उत्तराधिकार, ये मैं जो बता रहा हूँ पूरा भारत के लिए है ये वीडियो, ठीक है। ऐसे प्रमाण पत्र के लिए आवेदन सिविल प्रक्रिया की संहिता 1908-6 द्वारा वादी द्वारा अपने नियमित किसी वाद को हस्तांतरित हस्ताक्षरित यानी कि साइन करके और सत्यापित करने के लिए विहित रीत से आवेदक द्वारा या उसमें नियमतः हस्तांतरित और सत्यापित अर्जी द्वारा जिला न्यायाधीश को किया जाएगा। उसके लिए निम्नलिखित प्रविष्टियां दी जाएँगी, ठीक है। अब देखिए क्या-क्या आपको जानकारी देनी पड़ेगी वो आप जान लीजिए, यहाँ पे मेंशन किया गया है स्पष्ट, यहाँ पे आप देख सकते हैं साथियों, एक्ट का नाम दिया गया है हिंदू उत्तरा सॉरी भारतीय उत्तराधिकार। देखिए कई उत्तराधिकार हैं, हिंदू उत्तराधिकार अलग है, ये भारतीय उत्तराधिकार है, ठीक है ना। अब मृत्यु की मृतक का मृत्यु का समय, यानी कि जो भी मृतक है उसकी मृत्यु कब हुई थी तो उसका आपको टाइम देना होगा, ठीक है ना। दूसरा, मृतक का उसकी मृत्यु के समय मामूली निवास स्थान और यदि ऐसा निवास स्थान उस न्यायाधीश की जिसे आवेदन किया गया है आधिकारिकता की स्थानीय सीमाओं के भीतर नहीं था, तब उन सीमाओं के भीतर मृतक की संपत्ति, उसका विवरण देना पड़ेगा। गा, मृतक का कुटुंब या निकट नातेदार और उसके निवास स्थान का देना पड़ेगा, क्योंकि इन्हें भी एक नोटिस जाएगा। गा, वह अधिकार जिस पर अर्जीदार दावा करता है वो अधिकार भी बताया जाएगा। उसके अलावा प्रमाण पत्र के अनुदान के लिए यदि वह अनुदत्त किया गया है और उसकी विद्यमानता के लिए ऐसे अधिनियम की धारा 370 किसी अन्य उपबंध के अधीन या किसी अन्य अधिनियमित के अधीन किसी अड़चन का अभाव और जो भी मान लीजिए संबंध में जानकारी हो वो भी आपको देनी पड़ेगी।
वे ऋण और प्रतिभूतियाँ जिनके बाबत प्रमाण पत्र के लिए आवेदन किया गया है। देखिए, ऐसी कई चीज़ें होती हैं जिनके लिए आपको ये प्रमाण पत्र निर्गत कराना है, वो कारण भी आपको मेंशन कराना होगा। मान लीजिए उनका बैंक में कोई पैसा पड़ा है, ठीक है, या मान लीजिए अन्य कोई काम है, तो उसके लिए भी वो भी मेंशन, वो भी कारण आपको बताना पड़ेगा। अब देखिए, सबसे बड़ा ये है कि भाई फर्जीवाड़ा इसमें आपका नहीं चलेगा। अब देखिए इसमें क्या कहा गया है, यदि अर्जी में ऐसा कोई पृथक कथन है जिससे उसे सत्यापित करने वाले व्यक्ति को मिथ्या होने का या तो ज्ञान है या विश्वास है, या जिसके सत्य होने का विश्वास नहीं है, तो उस व्यक्ति के बारे में यह माना जाएगा कि वह भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 45 धारा एक सौ अट्ठानवे के अधीन अपराध किया है। देखिए साथियों, अगर आप इन तथ्यों में कोई गलत, कोई झूठा अगर मान लीजिए कथन पेश करते हैं, उस पर साइन करते हैं, तो ये बहुत ही गलत होगा। आपके पास क्रिमिनल, आपके ऊपर जो है वो क्रिमिनल केस भी चलाया जा सकता है, ठीक है ना। और ऐसे मेरे पास कई मैटर्स आए हैं जिनके एक फर्जी साइन करने पर उन्हें जो है आईपीसी की धारा 420 और चार सौ सड़सठ जो है उन्हें जेल हो गई और हाईकोर्ट ने भी जमानत नहीं दी, ठीक है ना। तो इसलिए सावधान रहें, ठीक है। और इसलिए जो है जो भी मान लीजिए मैंने आपको बताया है वो जानकारी अपना जुटा लें आप, और उसके बाद जो है आप आवेदन कर सकते हैं। अब आवेदन के बाद प्रोसेस पे हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। देखिए प्रोसेस जो होता है प्रोसेस एडवोकेट्स के लिए होता है, और हमारे वीडियो एडवोकेट्स के लिए नहीं होते हैं, नॉर्मल व्यक्ति को जानकारी देने के लिए होते हैं, ठीक है। तो मैं प्रोसेस देखिए अगर हो सका आप लोगों को कमेंट्स आए तो प्रोसेस भी आपको बताऊंगा, ठीक है। बाकी अगर आपको किसी मैटर में लीगल एडवाइस कंसल्टेशन करना है तो कॉन्टैक्ट नंबर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा साथियों। धन्यवाद।